नमस्कार, खबरों की खबर में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव को लेकर BJP और TMC के बीच घमासान मचा है, लेकिन असम की चुनावी तापिश भी कम नहीं है। पांच साल पहले प्रधानमंत्री Narendra Modi की अगुवाई में BJP पूर्वोत्तर के सबसे बड़े राज्य में कमल खिलाने में कामयाब रही है, जिसे वो हर हाल में अपने पास बचाए रखना चाहती है। गौरतलब है कि असम में इसी साल विधानसभा का चुनाव है। इस वजह से राज्य में नेताओं की आवाजाही बढ़ गई है। इसी सिलसिले में पहले पीएम मोदी और फिर अमित शाह असम पहुंचे। प्रधानमंत्री मोदी ने असम में आदिवासी समुदाय को जमीनों का पट्टा देकर एक बड़ा राजनीतिक संदेश देने की कोशिश की। पीएम मोदी ने एक लाख साठ हजार लोगों को जमीन के पट्टों का आवंटन किया। ऐसा इसलिए क्योंकि असम की राजनीति में ट्राइबल समुदाय की भूमिका काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। पीएम ने इसके साथ ही बोडो समझौते, बिजली पानी इंफ्रास्ट्रक्चर, एक्ट ईस्ट पॉलिसी का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि पांच साल पहले तक असम के 50% से भी कम घरों तक बिजली पहुंची थी, जो अब करीब 100% तक पहुंच चुकी है। जल जीवन मिशन के तहत बीते डेढ़ साल में असम में ढाई लाख से ज्यादा घरों में पानी का कनेक्शन दिया गया है। आत्मविश्वास तभी बढ़ता है जब घर परिवार में भी सुविधाएं मिलती हैं और बाहर का इंफ्रास्ट्रक्चर भी सुधरता है। बीते सालों में इन दोनों मोर्चों पर असम में अभूतपूर्व काम किया गया है। दूसरी तरफ गृह मंत्री अमित शाह ने भी असम पहुंचकर कोकराझार और नलबाड़ी में जनसभाओं को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि मैंने अपने जीवन में तमाम रैलियों को संबोधित किया है, लेकिन इस रैली को संबोधित करते हुए मेरे मन को अपार शांति हो रही है। अमित शाह ने नलबाड़ी में विजय संकल्प समारोह को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि असम में Congress और बदरुद्दीन अजमल घुसपैठियों के लिए सारे दरवाजे खोल देंगे, क्योंकि ये उनका वोट बैंक है। जो सालों तक यहाँ शासन में रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आपने असम की संस्कृति के लिए क्या किया? वोट बटोरने के अलावा इन लोगों ने कुछ नहीं किया। उन्होंने ये भी कहा कि असम में एनडीए सरकार ने श्रीमान शंकरदेव को चिरस्मरणीय बनाने के लिए कदम उठाया है। घुसपैठ को भाजपा की सरकार ही रोक सकती है। अमित शाह ने कहा कि Congress कई बार BJP पर सांप्रदायिक होने का आरोप लगाती है, वहीं Congress केरल में मुस्लिम लीग के साथ है और असम में बदरुद्दीन अजमल के साथ गठबंधन किया है। Congress असम को किस दिशा में ले जाएगी? Congress अंग्रेजों की नीति पर चलती रही, फूट डालो और राज करो, कभी असमी गैर असमी, कभी आदिवासी गैर आदिवासी, कभी बोडो गैर बोडो। यहाँ लोगों को लड़ाते लड़ाते सालों तक असम को Congress ने रक्त रंजित किया है।
अमित शाह ने कहा कि दस हजार से ज्यादा युवाओं का खून बहा है। इससे पहले कोकराझार में अमित शाह ने असम की जनता से कहा कि सेमीफाइनल की तरह ही फाइनल मैच भी जीतना है। बीटीआर अकॉर्ड की पहली वर्षगांठ पर अमित शाह ने कहा कि इस संधि के सभी नियमों का पालन किया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि असम की भाषा और संस्कृति की रक्षा BJP करेगी। उन्होंने Congress पर निशाना साधते हुए कहा कि जो Congress पार्टी अपने कार्यकाल में शांति विकास नहीं ला सकी, वो आज हमें सलाह दे रही है। अमित शाह ने यह भी कहा कि भ्रष्टाचार मुक्त, घुसपैठिए मुक्त, आतंकवाद से मुक्त और प्रदूषण से मुक्त असम अगर बनाना है तो मोदी जी के नेतृत्व में भाजपा ही बना सकती है। अमित शाह ने अपने संबोधन के दौरान कहा कि आज से ठीक एक साल पहले देश के प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बोडो शांति समझौता हुआ और बोडो शांति समझौते के साथ प्रधानमंत्री जी ने संदेश दिया कि उत्तर पूर्व में जहां-जहां अशांति है वहां बातचीत कीजिए और शांति का मार्ग प्रशस्त कीजिए। शाह ने आगे कहा कि वर्षों से चली आई समस्या ने पांच हजार से ज्यादा लोगों की जान ली। वो मोदी जी के दृढ़ निश्चय, मार्गदर्शन और हमारे प्रमोद जी के इनिशिएटिव के कारण आज ये समस्या शांत हो गई है और आने वाले अनेक वर्षों तक हमारा बोडो क्षेत्र विकास के रास्ते पर आगे चल पड़ेगा। बता दें कि Bodoland Territorial Region यानी कि बीटीआर अकॉर्ड बीते साल 27 जनवरी को केंद्र सरकार, असम राज्य सरकार और बोडो स्टेक होल्डर्स के बीच हुआ था। बता दें कि हाल ही में BJP, यूपीपी और जीएसपी ने बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल का गठन किया। असम में अमित शाह ने आयुष्मान सीपीएफ योजना की शुरुआत भी की। इस योजना के तहत भारत के सभी सशस्त्र पुलिस बलों के कर्मियों को केंद्रीय स्वास्थ्य बीमा का लाभ मिल सकेगा। अमित शाह ने कहा था कि सरकार सुरक्षा बलों के हाउसिंग सेटिस्फैक्शन रेशियो के लिए बहुत बड़ा अभियान चला रही है। उन्होंने कहा कि 2022 तक जब आजादी के 75 वर्ष पूर्ण होंगे तब संतुष्टि के अनुपात को हम 55% और 2024 तक इसको पैंसठ फीसदी तक ले जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि हर जवान कम से कम साल में 100 दिन अपने परिवार के साथ रह सके, हम इसके लिए भी प्रयासरत हैं। गृहमंत्री ने कहा कि जब वो सीएपीएफ के जवानों से मिले तो उनकी कुछ चिंताओं से अवगत हुए। उन्होंने कहा कि मैं मानता हूं कि जो जवान हमारी मातृभूमि के लिए लड़ रहे हैं वो अपने घर परिवार को लेकर चिंतित ना हो, उनके परिजनों की चिंता करना हमारा काम है। मोदी जी के नेतृत्व में हम सुरक्षा बलों के कल्याण के लिए कटिबद्ध हैं। यहाँ पर यह जानना जरूरी हो जाता है कि असम BJP के लिए इतना अहम क्यों है। गौरतलब है कि 2016 के विधानसभा चुनावों में प्रधानमंत्री Narendra Modi की अगुवाई वाली भाजपा ने असम में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था और अपने दम पर 126 सीटों में से 60 पर जीत हासिल की थी, जबकि अपने सहयोगी असम गण परिषद एजीपी और बोडोलैंड पीपल्स फ्रंट यानी कि बीपीएफ की साझेदारी में कुल छियासी सीटों पर विजय हासिल की थी।
BJP Assam में पहली बार कमल खिलाने में कामयाब रही है, जिसे वो किसी भी सूरत में अपने हाथों से नहीं निकलने देना चाहती। असम की जीत BJP के लिए काफी अहम साबित होगी, इसलिए BJP कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती। असम में इस साल के विधानसभा चुनावों में भारी जीत से एक और बात साबित होगी कि मोदी शाह की उन राज्यों में सत्ता पर काबिज रहने की क्षमता, जो कि पारंपरिक रूप से अन्य दलों के गढ़ रहे हैं, और वहां की सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक परिदृश्य को बदलने की उनकी काबिलियत भी नजर आएगी। सीएए पारित होने के बाद के दौर का असम चुनाव भाजपा के राजनीतिक कौशल पर एक बड़े जनमत संग्रह के समान है। पूर्वोत्तर के सबसे बड़े राज्य असम की सत्ता पर Congress लंबे समय तक काबिज रही है, लेकिन पांच साल पहले BJP के हाथों उसे सियासी मात खानी ही नहीं बल्कि सत्ता भी गंवानी पड़ी थी। इसके बाद से Congress लगातार असम में कमजोर होती जा रही है, जबकि BJP का राजनीतिक ग्राफ तेजी से बढ़ा है। असम ही नहीं बल्कि पूर्वोत्तर में BJP का एक छत्र राज पूरी तरह से कायम ही होता जा रहा है, जबकि BJP का राजनीतिक ग्राफ तेजी से बढ़ा है। असम ही नहीं बल्कि पूर्वोत्तर में BJP का एक छत्र राज पूरी तरह से कायम है। असम में Congress का सबसे बड़ा चेहरा रहे तरुण गोगोई अब नहीं रहे हैं। ऐसे में Congress के सामने राज्य में एक मजबूत नेतृत्व का भी सवाल खड़ा है। वहीं असम में BJP की बढ़ती राजनीतिक ताकत को देखते हुए Congress ने गठबंधन की राह पर राज्य में चलने का फैसला किया है। एआईयूडीएफ के प्रमुख बदरुद्दीन अजमल से परहेज करने वाली Congress अब उन्हीं के साथ मिलकर चुनावी मैदान में उतर रही है। एक समय पर Congress नेता एआईयूडीएफ को सांप्रदायिक पार्टी और BJP की टीम भी कहा करते थे। अब वक्त और सियासत ने ऐसी जगह लाकर खड़ा कर दिया है Congress को कि Congress बदरुद्दीन अजमल और लेफ्ट पार्टियां एक साथ आ गई हैं। यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि Congress और एआईयूडीएफ के बीच 2019 के लोकसभा चुनाव में ही गठबंधन की नींव पड़ गई थी। उस वक्त भले ही वो एक साथ मिलकर चुनाव ना लड़े हों। 2019 के लोकसभा चुनाव में बदरुद्दीन अजमल में तरुण गोगोई के बेटे गौरव गोगोई के खिलाफ अपना उम्मीदवार नहीं उतारा था। इसका राजनीतिक फायदा हुआ और गौरव गोगोई कलियाबोर सीट से जीतकर एक बार फिर संसद पहुंचे। अब विधानसभा चुनाव में Congress इसे मूर्त रूप दे रही है और अजमल के साथ साथ लेफ्ट पार्टियों से भी हाथ मिला है। इतना ही नहीं, Congress की नजर अखिल गोगोई के नेतृत्व वाली कृषक मुक्ति संग्राम समिति पर भी है। जहां तक बात BJP की है तो असम कभी भी भाजपा का स्वाभाविक या पारंपरिक प्रभाव क्षेत्र नहीं रहा है। पार्टी और उसके वैचारिक अभिभावक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की अपनी संदेश फैलाने और स्थापित राजनीतिक दलों के नेताओं को आकर्षित करने की जमीनी स्तर से शुरू एक कठिन रणनीति पूरे राज्य में अपना प्रभाव फैलाने में पार्टी के काम आई। इसी तरह ब्रांड मोदी को भुनाने का प्रयास भी पार्टी के लिए चमत्कारिक परिणामों वाला साबित हुआ, खासकर इसलिए भी कि एक शानदार उपलब्धि के बाहरी गुजरात के मुख्यमंत्री का राज्य से कोई संबंध नहीं था।
दशकों तक हाशिए पर पड़े रहने, अन्य राज्यों में उपलब्ध सुविधाओं से वंचित रहने, ध्यान नहीं दिए जाने और उग्रवाद झेल चुकने वाला असम राष्ट्रीय विमर्श का हिस्सा बनना चाहता था और मोदी एंड कंपनी ने असम के लोगों की इस आकांक्षा को समझते हुए राज्य को भारत के किसी सुदूरवर्ती हिस्से की तरह नहीं बल्कि अपनी राष्ट्रीय राजनीति के एक महत्वपूर्ण पहलू के तौर पर अन्य राज्यों के समान महत्व दिया। 2014 की लोकसभा की जीत के बाद से ही मोदी ने ये सुनिश्चित किया कि उनकी प्रमुख योजनाएं उज्ज्वला से लेकर ग्रामीण आवास तक उत्तर प्रदेश या राजस्थान जैसे अन्य राज्यों की तरह ही असम के लोगों तक भी पहुंचे। कुल मिलाकर देखें तो जिस तरह से असम के राजनीतिक समीकरण तेजी से बदल रहे हैं, ऐसे में असम का चुनावी मुकाबला बंगाल से कहीं ज्यादा दिलचस्प होता दिख रहा है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।